नियम 377 के अधीन मामले सभा पटल पर रखने की इजाज़त दी जाती है मान्य गरम अंती जी मान्य अध्यक्षी भारतिय सेना को नागा लेंड के मौन जिले के पिजित क्षेत्र में पिरू गाउं के पास उग्रवाजियों की आवाजाही की सुचना मिली थी इसके आधार पर सेना के 21 पेरा कमांडो के एक दस्ते ने दिनान 4 बार 2021 की साम को संदीक दिख शेत्र में अंबूस लगाया था अंबूस के दोरान एक वहन अंबूस के सान के समिप पहुँचा उसे रूखने का इसारा और प्रयास किया गया रूखने की बजाए वहन द्वारा उस जगर से तेजी से निकलने का प्रयास किया गया जिसके उपरान इस आशंका पर कि वहन में संदिक विद्रोही जा रहे थे वहन पर गूली चलाई गई जिससे वहन में सवार आठ व्यक्तियों में से छे व्यक्तियों की मृत्ति हुई बाद में ये गलत पहचान का मामला पाया गया जो दो लोग गायल हुए थे उन्हें सेना द्वारा ही इलाज येतु नदी की स्वास्त केंद्रे में ले जा गया यह समाचार प्राप्ट होने के बाद स्थानिक ग्रामिनों ने सेना की टुकडी को घेर लिया दो वहनों को जला दिया और उन पर हमला किया इसके परिणाम सरुप सुरुक्सा बलके एक जवान की मृत्ति हो गई तथा कई अन्य जवान गायल हो गई अपनी सुरुक्सा में तथा भीड को तितर बितर करने के लिए सुरुक्सा बलो को घोली चलानी पड़ी जिससे साथ और नागरिकों की मृत्ति हो गई तथा कुछ अन्य गायल हो गई सानिय प्रसाशन और पूलिस ने सिती को सामान्य करने के प्रयास किये हैं अभी सिती तनावपुन लेकिन नियंत्रन में बनी हो गी पूलिस महानिदेशक नागलेन और आयुक नागलेन ने दिनांग पांच बार 21 को गटना स्थर का दोरा किया ताजित पूलिस थाने में गटना के बारे में प्राथमी की दर्ज की गई है और मामले की घंभीरता को ध्यान में रखते हुए इस मामले को राज्य अपराज पूलिस टेशन को जांच के लिए स्वंप दिया गया है इस तंदर में एक विशेज जांच टीम एसाइटी का गठन किया गया है जिसे एक महा के अंदर जांच पूरी करने के निर्देश दिये गए है उपरोत गटना के पस्चात दिनांग प उद्वेलित भीड ने मोन सहर में असम राइफल की कंपनी ओपरेटिंग बेज पर तोडफोर की भीड ने सीओबी के मकान में आग लगाई जिसके उपरां असम राइफल की टुकडी को भीड को तितर बितर करने के लिए गोली चलानी पड़ी इसके कारण एक और नागरिक की मृत्यू हो गई और एक अन्य गायल हो गया प्रभाविक शित्र में किसी और अप्रिय गटना को रोकने के लिए अत्रिक्त बलों की तैनाती कर दी गई है सेना की तीन कोर मुख्याले द्वारा एक प्रेश वक्तव्य जारी किया गया है जिसमें नीडोस नागरिकों की द दूख सेना द्वारा व्यक्त किया गया है सेना द्वारा इन दुरुभाग्यपूर्ण मृत्यू के कारण कारणों की जांच उच्चतम स्तरपर की जा रही है और कानून के अनुसार सम्मूसित कारेवाही की जाएगी घटना की सुचना मिलने पर मैंने तत्काल नागालेन क के मुख्य सचीव और पुलिस महादिश्देरिशक से संपर किया गया कल पुरे दिन स्थिती को मॉनिटर किया गया गुरू मंत्राले द्वारा तुरंत पुर्वत्तर के प्रभारी अपर सचीव को कोहीमा बेजा गया है जहां उन्होंने आज सुबे नागलेन दाजे सरकार के मुख्य सचीव एवं अन्य वरिस्थ अधिकारियों और अर्ध सहिनिक बलो के वरिस्थ अधिकारियों के साथ बैठक की स्थीती का विशतार कूण समिक्सा की है ताकि यह सुनिस्चित किया जा सके कि सिद्र सामने सिटी बहाल हो यह निने लिया गया है कि सभी एजन्शो को यह सुनिस्चित करना चाहिए कि विद्रियों के खिलाप अभ्यान चलाते समय भविश्य में ऐसी कोई दुर्भाज्य पुर्ण गटना की पुंड्रावुति न हो। सरकार सिटी पर शुक्समता से नजर रख रही है और शेत्र में सान्ती और सोहाग सुनिशित करने के लिए आवसक्ता अनुसार जरूरी उपाई भी किये जा रहे हैं। राज्य पदाद प्राधिकारियों ने एक्षियाद के तोर पर प्रभावीत इलाकों में निशेदाग्या लागू की है। भारत सरकार नागालेंड में हुए इस दुरुबाग यपून घटना पर अक्षियाद व्यक्त करती है और मुतकों के परिवारों के पती गहरी सम्वेदना व्यक्त करती है।